आज हम बनाएंगे पिशावरी फिश फ्राइ जिसे धाबा स्टाइल फ्राइ फिश भी कहते हैं बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है जिसमें फिश को बिल्कुल भी मेरिनेट करना नहीं होता इसके लिए सबसे पहले हमें फिश चाहिए कोई सी भी मचली आप ले लें मैं इसके उपर हम ताजा लें लगाना है तकरीबर दो टेबल स्पोन लेसन का पेस्ट हम इसके उपर लगाएंगे अगर आप चाहें तो आप मचली को साबकी है इसके उपर लेमन जूस हम ढालेंगे यह नेकि लेंबू का रस दो टेबल स्पून कोई सा भी फिश मसाला आप ले लें जैसे कि शान का होता है या नैशनल का होता है कोई सा भी रेडिमेट फिश मसाला आप ले सकती हैं एक टेबल स्पून भरके हम फिश मसाला डालेंगे हल्दी पाउडर हम इसमें शामिल करेंगे वन टी स्पून अजवैन हम इसमें शामिल करेंगे आधा टी स्पून चाट मसाला हम इसमें शामिल करेंगे वान टी स्पून और इसके लाबाँ अब हम इसमें एक मिक्सर एड़ करिंगे जिसमें दो टेबल स्पून सावुद धनिया वन टेबल स्पून या फिर आठ सेदस लाल मिर्चे जो लाल मिर्चे होती है और वन टीस्पून जीरा जो सावुदए और वह सब हम एक साथ करके उसे अच्छे से करश करके बहुत जाद आपने क्रश नहीं करना थोड़ा सा हलका हलका सा क्रश करके हमने इसमें शामिल कर लेना है इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा नमक अप हज भी जाय कर सकती है क्योंके फिश मसाला चाट मसाला में अल पिशावर में तो उसमें इसको नहीं छोड़ा जाता डायक। इसको फ्राय करते हैं इसके उपर हम एक टेबल स्पून बेसन ऐड़ करेंगे। कॉन फ्लोर हम डालेंगे वन टेवल स्पून और इसके लावा एक्स्ट्रा क्रिस्पी करने के लिए मैं इसमें चावल का आठा शामिल करेंगे लेकिन ये टोटली आपिशनल है अगर आपके पास मुझूद नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकती हैं सिर्फ कॉन फ्लोर और बेस्टन आप शामिल कर सकती हैं वन टेवल स्पून हम इसमें चावल काटा शामिल करेंगे अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे अच्छे से हमने इसको रब करना है क्योंकि जो ढाबे बे बनाते हैं तो वो फ्रेशली कट करके इसी तरह सारे मसाले एड़ करके अच्छे से तकरीबर आच से दस मिनट इस तरह रब करते हैं ताकि इसमें मसाले अच्छे से जजब हो जाए क्योंकि इसको मेडिनेशन के ल फ्राइ करेंगी तो इसकी जो कोटिंग है वो उतर जाएगी इसको हमने मीडियम से हाई हीट पर फ्राइ करना है ताकि अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए और क्रिस्पी बन जाए तो ये हमारा मसाला फ्राइड फिश यानि पिशावरी या धाबा स्टाइल आप जो भी कह लें फ्राइड फिश हमारी त्यार है बहुत ही सिंपल और एजी रेसिपी है थोड़ा सा मिसके उपर चाट मसाला एट करूंगी और लेमन जूस आट करूंगी और आप इसे इसी तरह गर्म-गर्म सर्फ करें बहुत ही सिंपल और एजी रेसिपी है आप मेरी रेसिपी जरूर बनाएए जरूर ट्राइ कीजिए और मुझे फीड़बेक जरूर दीजिए अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सबस्क्राइब क ना मत भूलेगा मेरे चैनल को थेंक यू फॉर वाचिंग अल्लाहाफेज